हेलो जी हेलो, स्वागत है आपका post office online banking series में। दोस्तों मैं हूं आलोक और आप देख रहे हैं Sarkari Yatri. इस सीरीज की पिछली वीडियो में दोस्तों हमने जाना था कि ऑनलाइन कोई भी खाता पोस्ट ऑफिस का कैसे खोलें, पोस्ट ऑफिस में कैसे अपना internet banking एक्टिवेट करें। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि पोस्ट ऑफिस का कोई भी खाता ऑनलाइन कैसे क्लोज करें, किसी भी खाते को ऑनलाइन कैसे री इन्वेस्टमेंट करें। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलती रहे। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं आज की यात्रा। तो चलिए चलते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन या लैपटॉप में क्रोम खोल लेना है और और फिर गूगल में जाकर e banking India post type करके उसको सर्च करना है। उसमें जो सबसे ऊपर वाला link e banking dot India post dot G O V dot in आएगा, उस पर क्लिक करना है। उसको क्लिक करने के बाद दोस्तों post office internet banking का एक पेज आपके सामने खुल जाएगा। आपको उसमें अपना आईडी और पासवर्ड डालकर internet banking लॉगिन कर लेना है। अगर आपका internet banking एक्टिवेट नहीं है तो सबसे पहले आपको अपना internet banking एक्टिवेट करना होगा। अपने फ़ोन से internet banking कैसे एक्टिवेट करते हैं, इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दे दिया है, आप चाहे तो वहां से जाकर उस वीडियो को देखकर अपना internet banking लॉगिन करना सीख सकते हैं। दोस्तों internet banking लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का स्क्रीन आपके सामने खुल जाएगा। आपको इसमें ऊपर जो सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, जैसे डैशबोर्ड है जिसमें, उसमें आपको जनरल सर्विसेज में क्लिक करना है। जनरल सर्विसेज में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज खुलेगा। उस पेज में बाएं साइड में दिख रहे ऑप्शन में से सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है आपको। दोस्तों जैसे ही आप सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। उसमें आपको ऑप्शन दिखेगा दोस्तों, ऑप्शन में आपको जाके क्लिक करना है और क्लिक करके उसमें न्यू रिक्वेस्ट जो रहेगा उसको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद फिर आपको ओके बटन दबा देना है। ओके बटन पे क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने फिर से एक नया पेज खुलेगा और इस पेज में आपको वो सारा ऑप्शन दिखने लगेगा जो पोस्ट ऑफिस जो पोस्ट ऑफिस बैंकिंग में ऑनलाइन माध्यम से अभी मिल रही है, जैसे कि closure, pre closure of RD और TD, closure of KVP account, closure of NSC accounts, closure of PPF accounts और भी बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं। इन सारे ऑप्शन का जिक्र हम लोग ने पिछले वीडियो में किया था। तो आइए आज सीधे क्लोजर वाले ऑप्शन पे चलते हैं। दोस्तों आपको जो भी अकाउंट क्लोज करना है उसको यहाँ से सेलेक्ट करना है, उस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। तो मैं आज आपको आरडी अकाउंट क्लोज करके दिखाऊंगा। आप चाहें तो आपके पास जो भी अकाउंट क्लोज करना है उस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, प्रोसेस सबका सेम ही है। तो दोस्तों क्लोजर और pre closure of RD and TD account पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक नया पेज खुलेगा, उसमें आपसे टाइप ऑफ डिपॉजिट पूछा जाएगा। आपको जिस टाइप का अकाउंट आरडी या टीडी जो भी क्लोज करना है उसको सिलेक्ट करेंगे। जैसे मैं आज आरडी क्लोज करके दिखाऊंगा तो मैंने आज अभी आरडी सेलेक्ट कर लिया है।
टाइप ऑफ डिपॉजिट में RD या टीडी सेलेक्ट करने के बाद गो पे क्लिक करना है, तभी आपको आपके जितने भी उस स्कीम में अकाउंट खुले हुए हैं वो दिखेंगे, नहीं तो डिपॉजिट अकाउंट में आपको कुछ भी नहीं दिखेगा। उसके बाद दोस्तों आपको डिपॉजिट अकाउंट वाले ऑप्शन में आपको जो अकाउंट क्लोज करना है, जैसे आपके बहुत सारे अकाउंट हैं, मल्टीपल अकाउंट हैं एक ही टाइप के, तो आपको उसमें से जो भी अकाउंट क्लोज करना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। फिर दोस्तों क्रेडिट अकाउंट में आपको बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो सेविंग्स अकाउंट होगा वो आपको दिखने लगेगा, आपको उसमें दूसरा ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर आपके पास दो सेविंग्स अकाउंट होंगे तो दोनों दिखने लगेगा। आपको जिसमें भी पैसा ट्रांसफ़र करना है उसको उसको सेलेक्ट कर लेंगे। बैंक में पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं दोस्तों तो उसका वीडियो जो है मैं आगे बनाऊंगा और आगे बताऊंगा कि आप जो है अकाउंट क्लोज करके पैसा बैंक में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल आप सेविंग्स अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए बाय डिफ़ॉल्ट। इसको सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों सबमिट online पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने एक नया कन्फर्मेशन पेज खुलेगा। आपको उसमें सारा डिटेल फिर से वेरीफाई कर लेना है कि सब डिटेल सही सही है कि नहीं, आप सही अकाउंट क्लोज कर रहे हैं कि नहीं। फिर रिमार्क में अगर आपको कुछ लिखना है, किसी वजह से क्लोज कर रहे हैं तो आप लिख सकते हैं, नहीं तो उसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं, ये ऑप्शनल है। उसके बाद आपको अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना है। तो ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो क्लोज हो जाएगा और आपके अकाउंट का क्लोजर का सारा पैसा आपके सेविंग्स अकाउंट में चला जाएगा। क्योंकि मेरे को अभी अकाउंट क्लोज नहीं करना था दोस्तों, इसलिए मैं अपनी अभी अपना पासवर्ड नहीं डाल रहा हूँ। लेकिन प्रोसेस सेम है, जैसे ही आप पासवर्ड डाल के सबमिट करेंगे कि अकाउंट आपका क्लोज हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको फिर से री इन्वेस्टमेंट करना है या कोई नया स्कीम में अकाउंट खोलना है, जैसे अभी आपने अकाउंट क्लोज किया और आप चाहते हैं कि फिर से उसको री री इन्वेस्टमेंट करें, तो उसके लिए मैंने एक सेपरेट online अकाउंट ओपनिंग का वीडियो बना के इस सीरीज में पहले ही बनाया था। मैं आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं, आप वहां से इसको देख कर री इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप कमेंट करके बताइए कि आगे आने वाले वीडियो में आप क्या जानना चाहते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।